हेलो फ्रेंट्स आइए हम आज के ट्यूटोरियल में इंगलिस ग्रैमर में पार्टीसिपल का इवज करना सीखते हैं तो इसके बाद एक और पार्ट टू का भी वीडियो बनेगा ठीक है वो मेरे यूटूब चैनल कनेश्ट को स्वामी पर जागर कि आप देख सकते हैं ठीक ह तो सबसे पहले सीखते हैं वर्ट पार्टीसिपल तो दो वोर्ट फीट एज और अडिक्टिव डैडिश कॉल्ट पार्टीसिपल प्रैसिकली होता किया है यहां दिखै मैंने पार्टीसिपल इस इकवल टूवर्ब एडेक्टिव ऐसा वर्ट जो वर्फ एड्ट काम करता है that is called participle ठीक है यहाँ प्याइए नीचे एक्जैम्पल देख से हम और वाकिंग कुमन काम कर रही महिला और टार्ण बुक भटी हुई किताब और टायर्ड मैं थका हुआ आदमी टाइपस ओफ पाडिसिपल पाडिसिपल के प्रकार तीन तरह के पाडिसिपल होते हैं प्रेजेंट पास्ट परफेक्ट पाडिसिपल तो आएए हम एक एक करके प्रेजेंट पास्ट परफेक्ट पाडिसिपल के बारे में सीखते हैं यहां पे देखिए प्रेजेंट पाडिस वह चलते हुए रेल-ाड़ी से गुद गया, वह कैसे रेल-गाड़ी से हुदा? चलते हुए यानि कि, present participle के last में ता हुआ, थी हुई, ते हुए लगा होता है, तो वह चलते हुए train से गुद गया, ठीक है? तो, running की ऑग TWO प्रजेंट पार्डिसीपल हिए हैं आगे देखते हैं। पास्ट पार्टिसिपल के बारे में। यह बर्ब का सर्ड फॉर्म लगा करके मनाते हैं वर्ब का जो सब्सक्राइब कर दोता है। यह एक्जैम्पल देखते हैं। I shall not purchase the broken chair, मैं तूटी हुई chair या कुरसी नहीं खरीदूंगा, ठीक है, यहां पर देखिए, आ हुआ, यह हुई, यह हुए, लगा होता है, past participle का, जब basically हिंदी में देखने है sentence को, जैसे मैं तूटी हुई कुरसी नहीं खरीदूंगा, ठीक है, जैसे I shall not buy or purchase decade vegetables, मैं सडी हुई सबजी नहीं खरीदूंगा, तो past participle के हिंदीज के last में, आ हुआ हुई यह हुई, यह हुई लगा होता है, और भर्व के third form लगा करके बनाते हैं इसको, ठीक है, वैसे ही आगे देखते हैं हम लोग perfect participles, perfect participles को हम having plus verb का third form लगा करके बनाते ह हैं, आए एक्जैंपल देखते हैं नीचे में, having seen me, मुझे देखकर he began to read, वह पढ़ने लगा, having seen the tiger, they ran away, बाग को देखकर वे लोग भाग गया, तो यहां पर देखने हैं, इन दोनों sentence में, having plus verb का third form, sin, यह क्या है, perfect participles है, ठीक है, तो इस तरीके से आप present participles, past participles and perfect participles का युज कर सकते हैं, अगर ए वीडियो आपको अच्छा लगे, तो आपने friends को share करे, like करे, comment करे and subscribe, thanks for watching the video and don't forget to see the part 2 video pertaining to participles, thanks